हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम NIOS बोर्ड के कक्षा 10 हिंदी के चैप्टर नंबर 8 के इंपॉर्टेंट नोट्स पढ़ने वाले हैं। इससे पहले की क्लास में हमने 7 चैप्टर के इंपॉर्टेंट नोट्स की क्लास ले ली है। यदि आपने उन क्लासों को नहीं देखा है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बोर्ड में दिया गया है, वहां पे क्लिक करके आप पहले उन 7 पाठों की इंपॉर्टेंट क्लास को अच्छे तरीके से ज़रूर ले लीजिएगा। तो चलेगा आज की क्लास में हम NIOS बोर्ड के कक्षा 10 हिंदी के चैप्टर नंबर 8 के नोट्स की क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिएगा साथियों, पहला हमारा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, चंद्र गहना से लौटती बैर पाठ के लेखक का क्या नाम है? तो इस प्रश्न का उत्तर है, चंद्र गहना से लौटती बैर पाठ के लेखक का नाम केदारनाथ अग्रवाल है। लेखक का क्या नाम है? केदारनाथ अग्रवाल है। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके दूसरा प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है, हाथ पीले करना मुहावरे का अर्थ क्या है? यह भी प्रश्न आपके पिछले साल बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया है। तो इस प्रश्न का उत्तर है, हाथ पीले करना मुहावरे का अर्थ शादी कर लेना है। मुहावरे का क्या अर्थ है? शादी कर लेना है। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके तीसरा प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है, फाग गाता मास फाल्गुन आ गया है पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इस प्रश्न का उत्तर है, फाग गाता मास फागुन आ गया है इस पंक्ति में मानवीकरण अलंकार है। कौन सा अलंकार है? मानवीकरण अलंकार है। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके चौथा प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है, ग्रामीण अंचल की भूमि किसके लिए अधिक उपजाऊ है? तो इस प्रश्न का उत्तर है, ग्रामीण अंचल की भूमि प्रेम प्यार के लिए अधिक उपजाऊ है। किसके लिए अधिक उपजाऊ है? प्रेम प्यार के लिए ग्रामीण अंचल की भूमि अधिक उपजाऊ है। आई बात आपको समझ में? अब ध्यान से देखिएगा साथियों, आप हमारे कोचिंग के इन नोट्स को आप अपने मोबाइल में डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हो। तो किस प्रकार से आपको मोबाइल में डाउनलोड करना है? मोबाइल में डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपके मोबाइल में जहां पर भी गूगल लिखा होगा वहां पे आपको क्लिक करना है और उसके बाद में यहाँ पे आपको लिखना है M O S T E X A M, E X A M, इस प्रकार से आपको MOST EXAM लिखना है। और उसके बाद नीचे जो आपको सर्च का बटन दिया है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से आपके सामने MOST EXAM लिखा होगा, यहाँ पे भी आपको सिंपल तरीके से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको थोड़ा नीचे आना है। यहाँ पे देखिएगा लिखा हुआ है NIOS कक्षा 10वीं के नोट्स है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से आपके सामने NIOS के कक्षा 10 के सभी विषयों के नोट्स खुल जाएंगे। यहाँ पे आपको हिंदी के नोट्स देखने हैं तो इसके सामने जो क्लिक लिखा हुआ है यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से आपके सामने NIOS बोर्ड के कक्षा 10 हिंदी के सभी चैप्टर के नोट्स खुलेंगे। यहाँ पे आपको 8वें पार्ट के नोट्स देखने हैं तो इसके सामने जो क्लिक लिखा हुआ है यहाँ पे आपको सिंपल तरीके से क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस प्रकार से आपके सामने NIOS बोर्ड के कक्षा 10 हिंदी के चैप्टर नंबर 8 के नोट्स खुलेंगे। तो यहाँ पर आकर आप हिंदी के सभी चैप्टर के इंपॉर्टेंट नोट्स एक साथ में पढ़ सकते हो। तो चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके पांचवा प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है किसी तालाब या पोखर के हिलते जल में चांद का प्रतिबिंब किसका बोध कराता है? तो इस प्रश्न का उत्तर है किसी तालाब या पोखर के हिलते जल में चांद का प्रतिबिंब उसकी गहराई का बोध कराता है। चांद का प्रतिबिंब किसका बोध कराता है? चांद का प्रतिबिंब उसकी गहराई का बोध कराता है। आई बात आपको समझ में। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके छठा प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है बगुला किसका प्रतीक है? तो इस प्रश्न का उत्तर है बगुला समाज के ढोंगी लोगों का प्रतीक है जो दिखावा कुछ करते हैं और उनका आचरण कुछ और ही होता है, अर्थात शोषक का प्रतीक है। आई बात आपको समझ में। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके सातवां प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है मछली किसका प्रतीक है? तो इस प्रश्न का उत्तर है मछली आम आदमी का प्रतीक है जिसे हर कोई अपना शिकार बनाना चाहता है। आई बात आपको समझ में। चलेगा बढ़ते अगले प्रश्न की तरफ। अगला आपके आठवां प्रश्न है जिसमें कहा जा रहा है हृदय का दान से क्या तात्पर्य है? तो इस प्रश्न का उत्तर है हृदय दान से अभिप्राय प्यार करना है। हृदय दान से क्या अभिप्राय है? प्यार करना है। आई बात आपको समझ में। तो आपके इस चैप्टर के इतने इंपॉर्टेंट नोट्स बनते थे। अगले चैप्टर के नोट्स देखने के लिए यहाँ पे जो आपको साइड में क्लास दिखाई दे रही है उसके ऊपर क्लिक करके आप नेक्स्ट क्लास में देख सकते हो। तो साथियों मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।